तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। आज अपन लेके आ चुके हैं चैप्टर सेकंड, ठीक है। मेरे को आशा है आप सब ठीक होंगे। तो आज अपन लेके आ चुके हैं चैप्टर सेकंड। आपने अगर चैप्टर फर्स्ट देख लिया है, आराम से समझ लिया है, वन शॉट वीडियो भी देख लेना, और बाकी वीडियो मैंने टॉपिक वाइज भी बनाई है तो उनको भी देख लेना। अगर वो देख लिए तो आज अपन चैप्टर सेकंड करने जा रहे हैं। अगर वो नहीं देखी तो पहले उन्हें देख लो, क्योंकि क्योंकि ये जो चैप्टर है ये उसी से रिलेटेड है। Is matter around us pure, कि मैटर जो अपने आसपास है वो प्योर है। तो मतलब इसी से मैटर वाला चैप्टर है, पहले जो मैटर था मैटर इन आवर सराउंडिंग, उसी जैसा चैप्टर है, लेकिन इसमें थोड़ा और अपन डिस्कस करेंगे मैटर के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले उन वीडियोज़ को देख लो, नहीं तो फिर वन शॉट वीडियो देख कर जल्दी से आ जाओ, फिर आगे स्टार्ट करते हैं। तो चलो आज का लेक्चर अपन स्टार्ट करते हैं। तो आगे चलते हैं कि पहले अपन समझते हैं कि अपन ने जो प्योर देखा है, अपन ने अपन अब पढ़ा है ना मैटर इन अराउंड प्योर, देखो ये रहा मैटर, वो is matter around us pure, क्या वो प्योर है। तो सबसे पहले मीन आता है प्योर आखिर है क्या, प्योर आखिर होती क्या चीज़ है। देखो प्योर वो चीज़ होती है जिसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स सारी जगह के होते हैं, सेम होते हैं। जैसे एक लिक्विड है, उसके अंदर नमक घुला हुआ है, तो नमक जो है वो पूरे में क्या है, पूरे में क्या है, इक्वल है। जैसे कि मानो नमक है, नमक के अंदर नमक के पार्टिकल्स होंगे तो वो क्या है, प्योर है। दे जो अपने रिवर इनसे निकलता है ना ताज़ा नमक, वो ठीक है। ऐसे ही अपने मानो कि कोई ऐसी चीज़ हो गई, एक ही एक ही मैटर की होनी चाहिए हो, और वो मैटर के अंदर जो पार्टिकल्स है वो एकदम क्या हो, सारी जगह सेम हो, उनके अंदर कोई भी mixture ना हो दो चीज़ों का। देखो it mean that there all constituent particles of that substance are same in their chemical nature. वो केमिकल नेचर मतलब केमिकल नेचर यानी क्या होता है, अंदर के पार्टिकल्स, फिजिकल यानी क्या होता है बाहर से दिखने वाले, है ना, और केमिकल यानी क्या होता है अंदर से, अंदर जो भी उनके पार्टिकल्स है क्या हो, केमिकली क्या हो, सेम हो, वो क्या होते हैं प्योर। और दूसरी डेफिनेशन ले लो, a pure substance consist of a single type of particle. जो प्योर सब्सटेंस एक सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल से ही बना हुआ होता है। जैसे NaCl है ना, वो NaCl से बना हुआ सारे पार्टिकल उसके कैसे हैं, NaCl के। In other words a substance is pure single form of matter, वो एक ही मैटर का होना चाहिए, ठीक है, वो होता है प्योर। ऐसा नहीं जूस ले लिया, अब जूस के अंदर तो चीनी भी थी, नमक भी था, तो वो प्योर नहीं है, ठीक है। What is mixture? हाँ, लेकिन अगर जूस अच्छे तरीके से बना है तो उसको अपन प्योर कहते हैं। लेकिन प्योर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्योर वो चीज़ है जो सिर्फ एक ही तरह के मैटर से बनी हो, वो यहाँ पर क्या है, प्योर है।
Mixture, अब mixture क्या होता है, ठीक है, mixture, अब mixture नमकीन तो सबने खाई है, तो उसके बारे में अपन को पता होगा कि mixture के अंदर सारी चीज़ें, एक से अधिक चीज़ें, पार्टिकल्स, मैटर्स क्या होते हैं, मिक्स्ड होते हैं। तो सही है बिल्कुल, mixture are consist of more than one type of pure form of matter, one type of pure form of matter. मैं जैसे मान लो मैंने नींबू पानी बनाया, लेमोनेड, लेमोनेड मैंने बनाया, उसके अंदर मैंने क्या क्या डाला, क्या क्या डाला, उसके अंदर मैंने चीनी डाली, नमक डाला, नींबू डाला, तो वो क्या है, दो तीन pure सब्सटेंस का क्या है, mixture है, तो वो mixture हुआ, ठीक है। सी वाटर ले लो, सी वाटर के अंदर क्या है, मिनरल्स हैं, सॉल्ट है, वाटर है, है ना। मिनरल्स के अंदर क्या होता है, अलग अलग तरह के मिनरल्स होते हैं। सॉइल के अंदर क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स भी होते हैं, सॉइल भी होती है। तो ऐसे ये क्या है, mixtures है। और भी एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। अब देखो mixture जो है, ये mixture जो है ये दो तरह के होते हैं, depending upon nature of component, उसके कंपोनेंट के नेचर, व्यवहार के आधार पर कितने तरह के होते हैं, दो तरह के। पहला होता है होमोजीनियस और दूसरा होता है heterogeneous. होमो, इसका मतलब समझ में आ रहा है, होमो यानी क्या होता है और हेट्रो यानी क्या होता है, अभी आगे पढ़ते हैं, ठीक है। Homogeneous mixture, सबसे पहले आता है homogeneous mixture. तो homogeneous mixture में क्या होता है, those mixture have variable composition. Variable composition मतलब, वेरिएबल का यहाँ पर मतलब है, वेरिएबल का यहाँ पर मतलब है, अपन ने वेरिएबल पढ़े, वेरिएबल और कांस्टेंट। अब कांस्टेंट क्या होता है, उसकी वैल्यू क्या है, फिक्स नहीं है, और जो वैल्यू आएगी वो होगी। लेकिन वेरिएबल की क्या है, 1 2 3 4 फिक्स है। तो वेरिएबल कंपोजिशन का मतलब है इनकी वैल्यू क्या होती है, लिमिटेड होती है, ऐसा नहीं कहीं ज़्यादा हो और कहीं कम हो, बिल्कुल फिक्स। सारी जगह जो है, जो भी उसका mixture है, उस mixture में उसकी वैल्यू क्या होती है, फिक्स। जैसे चीनी और नमक का Solution, सॉल्ट इन वाटर, वो चीनी और नमक नहीं, वाटर और सॉल्ट का Solution. और उसके अंदर जब हम वाटर पीते हो तो सॉल्ट का जो टेस्ट है वो सब जगह आता है क्या पता, ऐसा थोड़ी ना कि नीचे वाले पानी में ज़्यादा आ रहा है ऊपर वाले में कम आ रहा है, नहीं। अगर सॉल्ट को अच्छी तरीके से घुमाओगे, मिलाओगे, तो सारा जो सॉल्ट का जो टेस्ट है वो पूरे वाटर में आएगा, ठीक है। इस तरह के शुगर इन वाटर है ना, तो उसकी जो वेरिएबल कंपोजिशन, मतलब उसका जो कंपोजिशन है, उसका जो डिवाइडेशन है वो क्या है, वेरिएबल है, निश्चित है, और वो पूरे में क्या है, इक्वल है, वो होता है वेरिएबल कंपोजिशन, ठीक है, इक्वल, इक्वल, ठीक है। अभी दूसरा देखो heterogeneous. अब नाम से पता चल रहा है होमो यानी क्या हुआ था, होमो यानी हुआ था वेरिएबल कंपोजिशन। इधर क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन, कंपोजिशन या फिर नॉन वेरिएबल, इसको ये भी ले सकते हो नॉन वेरिएबल, ठीक है। अगर दिक्कत आ रही है तो इसको नॉन, नॉन वेरिएबल भी कह सकते हो, ठीक है, नॉन वेरिएबल।
इसके अंदर जो कंपोजिशन है वो यूनिफॉर्म नहीं रहेगा, कहीं ज़्यादा टेस्ट आएगा कहीं कम टेस्ट आएगा। जैसे mixture नमकीन देखिए, mixture नमकीन उसके अंदर कभी-कभी, अ, जो मूंगफली के दाने हैं वो इधर साइड आ जाते हैं कटोरी के, और कभी-कभी बीच में रहते हैं, कभी-कभी ऊपर आ जाते हैं, नीचे नहीं रहते। तो उसी तरीके से जो mixture है वो क्या है, नॉन यूनिफॉर्म है, उसके जो पार्टिकल्स है वो फिक्स नहीं है कि वो हर जगह पाए जाएं, वो कभी एक जगह हो सकती है कभी दूसरी जगह, ठीक है। जैसे sodium chloride and iron filling, ये एक और एग्जाम्पल वो किसका, heterogeneous mixture का। तो अभी अपन ने पढ़ा है, आज का लेक्चर सिर्फ इतना ही है कि अपन ने सबसे पहले पढ़ा pure, कि ये pure के सब्सटेंस है। तो pure क्या माना अपन ने, pure वो है जो क्या हो, जिसका जो एक ही मैटर से बना हुआ हो और उसका मैटर जो है उसकी जो, अ, कंपोजिशन हो क्या हो, वेरिएबल हो, मतलब मैटर क्या हो, pure हो, एक ही सब्सटेंस से बना हुआ हो, वो क्या होता है, pure होता है, ठीक है। फिर अपन ने पढ़ा कि mixture क्या होता है, फिर अपन ने पढ़ा mixture क्या होता है। तो mixture में अपन ने समझा, mixture में अपन ने समझा कि जो एक या दो pure form of matter का कंपोजिशन होता है वो क्या होता है, mixture होता है, है ना। वो अपन ने पढ़ लिया कि mixture क्या है, दो तीन pure सब्सटेंस का क्या है, मेल झोल है, वो mixture है। अब mixture के अंदर भी दो चीज़ें आती है, पहला है होमो और दूसरा है हेट्रो, है ना। तो होमो का मतलब अपन ने समझ लिया, जो क्या हो, वेरिएबल कंपोजिशन हो ऑन इन mixture, ठीक है ना, जिसमें सारे वेरिएबल्स हो, जैसे सॉल्ट और वाटर। और नॉन यूनिफॉर्म या फिर नॉन वेरिएबल कंपोजिशन में अपन ने क्या पढ़ा है, जिसमें जो वेरिएबल है, जो कंपोजिशन है वो दोनों में यूनिफॉर्म ना हो, कहीं ज़्यादा टेस्ट आए, कम कहीं टेस्ट आए, जैसे अपने नमक की वो mixture नमकीन की बात करी थी। तो आज का लेक्चर अपना ख़त्म होता है। पसंद आया हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और आगे की वीडियो के लिए इंतजार। Thank you for watching.